नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका वाई टी जी के अड्डा के यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम अप्रैल महीने के सभी महत्वपूर्ण दिवस को कवर करवाएंगे। अगर आपको हमारे वीडियो से रिलेटेड कोई भी पीडीएफ चाहिए तो हमारा वाई टी जी के अड्डा का Telegram ग्रुप ज्वाइन करें, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो आइए चलते हैं टॉपिक पे। हमारा पहला डे है दो अप्रैल। दो अप्रैल के दिन विश्व आत्मकेंद्रित जागरूकता दिवस यानी कि वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे के रूप में मनाया जाता है। इस दिन उन बच्चों और बड़ों के जीवन में सुधार के कदम उठाए जाते हैं जो ऑटिज्म से पीड़ित होते हैं और साथ ही उन्हें इस समस्या के साथ सार्थक जीवन बिताने में सहायता दी जाती है। अगला डे है चार अप्रैल। चार अप्रैल के दिन खदान जागरूकता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस यानी कि international day of mine awareness day के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस हर साल लैंडमाइंस और उसके उन्मूलन की दिशा में की जा रही प्रगति के बारे में जागरूकता मनाने के उद्देश्य से मनाया जाता है। अगला डे है पाँच अप्रैल। पाँच अप्रैल के दिन राष्ट्रीय समुद्री दिवस यानी कि नेशनल मैरीटाइम डे के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस भारतीय जहाजरानी उद्योग की गतिविधियों और देश की अर्थव्यवस्था में इसकी भूमिका से अवगत कराने के लिए हर साल मनाया जाता है। अगला डे है सात अप्रैल। सात अप्रैल के दिन विश्व स्वास्थ्य दिवस यानी कि वर्ल्ड हेल्थ डे के रूप में मनाया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य वैश्विक स्वास्थ्य और उससे जुड़ी समस्याओं पर विचार विमर्श करना है। पूरे विश्व में समान स्वास्थ्य देखभाल सुविधाओं के बारे में जागरूकता फैलाने के साथ ही स्वास्थ्य संबंधी अफवाहों और मिथकों को दूर करना भी इसका मुख्य उद्देश्य है। अगला डे है दस अप्रैल। दस अप्रैल के दिन विश्व होम्योपैथी दिवस यानी कि वर्ल्ड होम्योपैथी डे के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस होम्योपैथी के जनक डॉक्टर सैमुअल हैनीमैन की जयंती को चिन्हित करने के लिए विश्व स्तर पर मनाया जाता है। अगला डे है ग्यारह अप्रैल। ग्यारह अप्रैल के दिन राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस यानी कि नेशनल सेफ मदरहुड डे के रूप में मनाया जाता है। इसे मनाने का उद्देश्य गर्भवती महिलाओं को उनके स्वास्थ्य संबंधी देखभाल और मातृत्व सुविधाओं के विषय में जागरूक करना है।
ग्यारह अप्रैल के दिन ही राष्ट्रीय पालतू दिवस यानी कि नेशनल पेट डे के रूप में मनाया जाता है। पालतू जानवरों के महत्व के बारे में लोगों को प्रोत्साहित करने और उन्हें विशेष देखभाल प्रदान करने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। अगला डे है सत्रह अप्रैल। सत्रह अप्रैल के दिन विश्व हीमोफीलिया दिवस यानी कि वर्ल्ड हीमोफीलिया डे के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस हीमोफीलिया एवं अन्य अनुवाद से खून बहने वाले विकारों के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए प्रतिवर्ष मनाया जाता है। अगला डे है अठारह अप्रैल। अठारह अप्रैल के दिन विश्व धरोहर दिवस यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज डे के रूप में मनाया जाता है। इसे मनाने का उद्देश्य विश्व के सांस्कृतिक एवं ऐतिहासिक स्थलों को विरासत के रूप में संरक्षित रखने के लिए यूनेस्को द्वारा हर वर्ष वर्ल्ड हेरिटेज डे के रूप में मनाया जाता है। अगला डे है उन्नीस अप्रैल। उन्नीस अप्रैल के दिन विश्व जिगर दिवस यानी कि वर्ल्ड लीवर डे के रूप में मनाया जाता है। इसे मनाने का उद्देश्य यह है कि लीवर से संबंधित जितनी भी बीमारियाँ हैं, उनके बारे में जागरूकता फैलाई जा सके। अगला डे है इक्कीस अप्रैल। इक्कीस अप्रैल के दिन सचिव दिवस यानी कि नेशनल सेक्रेटरीज डे के रूप में मनाया जाता है। इक्कीस अप्रैल के दिन ही सिविल सेवा दिवस यानी कि सिविल सर्विस डे के रूप में भी मनाया जाता है। अगला डे है बाईस अप्रैल। बाईस अप्रैल के दिन पृथ्वी दिवस यानी कि अर्थ डे के रूप में मनाया जाता है। इसे मनाने का सबसे अहम उद्देश्य लोगों को पर्यावरण और उसके संरक्षण के प्रति जागरूक करना है। हमारा अगला डे है पच्चीस अप्रैल। पच्चीस अप्रैल के दिन विश्व मलेरिया दिवस यानी कि वर्ल्ड मलेरिया डे के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस मनाने का मुख्य उद्देश्य मलेरिया से लोगों को जागरूक करना और उनकी जान की रक्षा करना है तथा मलेरिया के निवारण और नियंत्रण के लिए भी यह दिवस मनाया जाता है। अगला डे है छब्बीस अप्रैल। छब्बीस अप्रैल के दिन विश्व बौद्धिक संपदा दिवस यानी कि वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे के रूप में मनाया जाता है। इसका उद्देश्य नवाचार और रचनात्मकता को बढ़ावा देने में अधिकारों जैसे पेटेंट, ट्रेडमार्क, औद्योगिक डिजाइन एवं कॉपीराइट की भूमिका के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए यह दिवस मनाया जाता है।
अगला डे है 28 अप्रैल। 28 अप्रैल के दिन कार्यस्थल पर सुरक्षा और स्वास्थ्य के लिए विश्व दिवस, यानी कि world day for safety and health at work के रूप में मनाया जाता है। 28 अप्रैल के दिन ही विश्व पशु चिकित्सा दिवस, यानी कि वर्ल्ड वेटनरी डे के रूप में मनाया जाता है। अगला डे है उनतीस अप्रैल। उनतीस अप्रैल के दिन अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस, यानी कि इंटरनेशनल डांस डे के रूप में मनाया जाता है। इसे मनाने का उद्देश्य नृत्य के माध्यम से अपनी भावनाओं को प्रकट करने और लोगों का ध्यान नृत्य की ओर आकर्षित करना है। अगला डे है तीस अप्रैल। तीस अप्रैल के दिन आयुष्मान भारत दिवस, यानी कि आयुष्मान भारत डे के रूप में मनाया जाता है। इसे मनाने का उद्देश्य देशवासियों के स्वास्थ्य का ख्याल रखना और उनकी लंबी आयु की कामना करना है। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।